नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel में। दोस्तों, आज हम आपको सूखी हुई लाल मिर्च के कुछ ऐसे उपाय बताने वाले हैं, जिन्हें आप करेंगे तो आपके जीवन से शत्रु का तो नामो निशान मिट ही जाएगा, साथ ही आपको अपार धन की प्राप्ति भी होगी। जी हाँ दोस्तों दोस्तों, जीवन में कई बार ऐसे पड़ाव आते हैं जहाँ लोग हमारे शत्रु बन जाते हैं। कभी कभी तो हमारे घर वाले या फिर हमारे अपने जिन्हें हम अपना मानते थे, वे भी हमारे शत्रु हो जाते हैं। ऑफ़िस में, पड़ोस में या फिर जहाँ कहीं भी आप काम करते हैं, वहाँ पर भी कभी कभी आपकी बातों से चिढ़ रखने वाले व्यक्ति आपके शत्रु बन जाते हैं। ऐसे में लोग अपने जीवन को सुरक्षित रखने के लिए और अपने परिवार को खुशहाल रखने के लिए तरह तरह के उपाय करते हैं। और जो लोग शत्रुता से परेशान हैं, वह लोग जानते हैं कि लाल मिर्च का उपाय कितना कारगर है और उन्हें करने से कितने जल्दी उन्हें फ़ायदा प्राप्त होता है। दोस्तों, अगर आप इस उपाय के बारे में नहीं जानते तो आप बिल्कुल सही स्थान पर हैं। आज हम आपको सात लाल मिर्च का एक ऐसा उपाय बताएँगे जिन्हें आप अगर कर लेते हैं तो आपके जीवन से शत्रु का नामो निशान मिट जाएगा। वहीं आपको हम लाल मिर्च का कुछ एक ऐसा उपाय भी बताएँगे जो इतना छोटा है कि जिसे करने में आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी और कोई भी खर्च नहीं लगेगा। और वहीं आपके जीवन में संपन्नता इतनी आ जाएगी, आर्थिक रूप से आप इतने मज़बूत होंगे कि आपको कभी भी किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। आपकी सभी मनोकामनाएँ पूरी होंगी। दोस्तों, अगर कोई दुश्मन आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है तो आपको केवल सात लाल मिर्च लेनी है और चाहिए साथ में एक नींबू। दिन ढलने के बाद जब रात होने वाली हो, यानी कि जब सूर्य अस्त हो चुका हो और रात होने वाली हो, जब थोड़ा थोड़ा उजाला रह जाए, तब आप किसी भी खाली स्थान पर जाएँ, यानी कि जहाँ कहीं भी कोई खाली बंजर ज़मीन हो या फिर जहाँ कहीं भी ज़मीन आपको मिल जाए, वहाँ पर आप अपनी चार उंगलियों के बराबर का एक गड्ढा खोद लें और गड्ढे में एक एक करके सात लाल मिर्च डाल दें और हर एक मिर्च को फेंकते वक्त, उस गड्ढे में फेंकते वक्त आप अपने शत्रु का नाम लेते रहें। और अगर शत्रु बहुत ज़्यादा क्रूर है और आपको बहुत ही ज़्यादा परेशान किए हुए है तो आप उस नींबू को लेकर के काट कर उस नींबू को पूरा उन सात लाल मिर्चों पर निचोड़ दें। दोस्तों, अगर आपका शत्रु ज़्यादा क्रूर नहीं है तो आपको इस उपाय को करने की ज़रूरत नहीं है। केवल आप सात लाल मिर्चों को उसका नाम लेते हुए, शत्रु का नाम लेते हुए किसी भी दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं, उस गड्ढे में फेंक दे। और अगर आपका शत्रु बहुत ही ज़्यादा क्रूर है और आपको उससे बहुत ज़्यादा बड़ी परेशानियाँ हो रही हैं, बहुत ज़्यादा परेशानियों का आपको उससे सामना करना पड़ रहा है तो आप एक नींबू भी निचोड़ दें और इस उपाय को आप फिर शनिवार के दिन करें। अन्यथा आप इस उपाय को किसी भी दिन करें, आपको समान फल देखने को मिलेगा। लेकिन अगर शत्रु ज़्यादा भयानक है तो आप इस उपाय को मंगलवार या फिर शनिवार के दिन करें। दोस्तों, अब बात करते हैं धन प्राप्ति की। दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति के जीवन में धन का अभाव हो, धन की कमी हो तो उसके जीवन में अंधकार तो यूँ ही छा जाता है, किसी दुश्मन की ज़रूरत ही नहीं है।
अब इसीलिए आपको अपने जीवन में अंधकार मिटाना है और घर में सुख संपत्ति लेकर आनी है तो धन आपको चाहिए। और धन अगर आपको चाहिए तो हमारे बताया हुआ ये उपाय एक बार आजमा कर देखें। धन ऐसी ज़रूरत है जिसके अभाव में जीवन समाप्त हो जाता है। घर में पैसे आते रहें और इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, एक उपाय करें, एक टोटका करें। सात लाल मिर्च को लेकर के इन्हें एक लाल रंग के रूमाल में बाँध लें या फिर किसी भी लाल रंग के कपड़े में बाँध लें और इस रूमाल को अपनी तिजोरी में या फिर उस जगह पर रख दें जहाँ पर भी आप धन रखते हैं। इसे आप पूरे तेरह दिन तक वहाँ रखा रहने दें और तेरह दिन के बाद किसी भी बहते हुए पानी में इसे प्रवाहित कर दें। यह उपाय आपको केवल एक ही बार करना है, एक साल में केवल एक ही बार। आप इस उपाय को करें। इस उपाय को करते ही आपके घर में धन की बढ़ोतरी होने लगेगी। और जब भी आप इस उपाय को कर लें, यानी कि जब आप प्रवाहित करके आ जाएँ तेरह दिन के बाद उस पोटली को, तब आप अपने घर से थोड़ा सा आटा और थोड़ी सी लाल मिर्च किसी गरीब व्यक्ति को दान में दे दें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें इजाज़त, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें, जय बजरंगबली।